आमतौर पे कहा जाता है कि जब सर्दी की शुरुआत होती है, ख़ासतौर पर जब धान की फसल की जब कटाई होती है, उसके बाद पराली का जो सीज़न होता है वो बड़ा पीक होता है और जिसका सबसे बड़ा नुकसान क्या होता है कि एयर पॉल्यूशन AQI बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। इस समय अगर बात की जाए दिल्ली के जहां हालातों की बात की जाए, इस समय सबसे ज़्यादा माड़े हालात हो रखे हैं, AQI बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है, जिसका सबसे बड़ा और सीधे तौर पे जो असर कहा जाता है कि पंजाब और हरियाणा में जो पराली जलाई जाती है उसका असर दिल्ली में देखने को मिलता है। अगर हरियाणा की बात की जाए तो उसका AQI इतना ज़्यादा, लेकिन पंजाब की अगर बात की जाए तो इस समय पंजाब के हालात भी कुछ ज़्यादा सही नहीं है। अगर आंकड़ों को नज़र मारी जाए तो आ, आ, क- प- पंजाब में सबसे ज़्यादा जो पराली है सोमवार यानी कि बीते दिने तकरीबन जो है सबसे ज़्यादा साल की जो है पराली है इस बार अ, व- पंजाब में जलाई गई है। अगर आंकड़ों की अ, हम अ, देखा जाए तो इस बार जो है हालांकि आंकड़े बहुत ज़्यादा नहीं हैं पिछले साल के अकॉर्डिंग, लेकिन जिस तरीके से AQI बढ़ा हुआ है, लोगों को सांस लेने में दिक्कत हो रही है। हालांकि जो अगर एरियाज़ की बात की जाए वहाँ पे पराली लगातार जला, हालांकि सरकार लगातार अपील करती रहती है कि पराली को ना जलाया जाए, इसका वे आउट जो है सरकार दे भी रही है, लेकिन किसानों का साफ तौर पे कहना है कि उनके पास इस ये वे आउट इतना जो है लाभकारी नहीं होता है कि उनके लिए वो पराली ना जलाएं। अगर आंकड़ों की नज़र डाली जाए तो इस बार पंजाब में सोमवार के दिन सबसे ज़्यादा जो पराली है सड़- जलाई गई है। अगर सिर्फ पंजाब का ही अगर हम आंकड़ों का जिक्र करें तो एक हज़ार दो सौ इक्यावन यानी 51 पराली जलाने के जो मामले हैं, घटनाएं हैं, वो सामने निकल के आई हैं। 8 नवंबर को जो अगर इसका जिक्र किया जाए तो उस दिन 730 मामले ही जो सिर्फ है पंजाब में पराली के थे। और अगर 2000 आंकड़ों को अगर हम देखा जाए तो सबसे ज़्यादा जो पराली है ज़िलों की अगर बात की जाए तो बठिंडा, फिरोजपुर, बरनाला, संगरूर, ये तरन तारन, अमृतसर साइड के ये ऐसे बॉर्डर एरियाज़ हैं जहां पर सबसे ज़्यादा पराली जो है वो जलाई जाती है। किसान कहते हैं हम मजबूर हैं, हमारे लिए मजबूरी है पराली जलाना, हमारे पास कोई और ऑप्शन नहीं होता है, हम भी मजबूरी में जो है पराली स- जलाते हैं। आमतौर के ऊपर जब पराली जलती है इस सीज़न में, क्योंकि ठंड का सीज़न होता है, ठंड भी आ जाती है और पराली का जो धुआं होता है दोनों का मिक्स होकर बहुत ज़्यादा जो है कई तरीके की जहाँ बीमारी होती है, कई तरीके की घटनाएं भी हैं जो सामने निकल के आती हैं। क्योंकि पंजाब में जब खेतों के अंदर पानी लगना शुरू होता है तो वो जो है सुबह के समय ये जो ठंड है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है और फॉग है वो बहुत बढ़ जाती है, जिसके चलते हुए कई तरीके की दुर्घटनाएं हैं वो पंजाब में आमतौर पे, पंजाब ही नहीं हरियाणा, हिमाचल में या फिर हरियाणा में भी इस तरीके की घटनाएं होती हैं जब धुंध, जब कोहरा पड़ता है। लेकिन इस समय जो हालात बने हुए हैं, धुंध और कोहरे के साथ साथ जो है AQI भी उसमें अंदर जो है मिला हुआ। अब ऐसे में जो हालात हैं काफ़ी इस समय चिंताजनक बने हुए हैं। जैसे कि अगर हम बात की जाए इस समय फोगा मोगा की अगर बात की जाए तो 49 जो मामले सामने आए, फिरोजपुर में 130 मामले सामने आए हैं, बठिंडा की बात की जाए तो एक सौ उनतीस, फाजिल्का में 94 और फरीदकोट में 88 मामले आए हैं। हालांकि राहत की बात ये भी बताई जा रही है कि अभी तक पराली जलाने के मामले में पिछले साल के अकॉर्डिंग जो है सेवेंटी वन फ़ीसदी जो कहा जा रहा है मामलों में कमी आई है। 2022 के अगर आंकड़ों की बात की जाए या 2023 के आंकड़ों की बात की जाए, सबसे पहले हम आपको 23 के आंकड़ों की 18 नवंबर तक, यानी कि आज 19 नवंबर है, 18 नवंबर तक की अगर जिक्र किया जाए तो पिछले साल यानी कि 2023 में छः सौ सैंतीस जो हैं पराली जलाने के मामले सामने आए थे। और अगर इस साल की अगर बात की जाए तो इस साल जो है 9655 जो कुल मामले हैं अब तक सामने निकल कर आए हैं, बीते दिन के ये आंकड़ा है। सो कहा जा सकता है कि इस बार आंकड़े बहुत ज़्यादा नहीं हैं पिछले सालों के अकॉर्डिंग, लेकिन जिस तरीके से पराली जलाई जा रही है और पंजाब में कल यानी कि 18 नवंबर को सोमवार के दिन सबसे ज़्यादा पराली सड़ाई जाली गई है। और पराली जलाने का जो असर है आमतौर के ऊपर आम जनजीवन पर भी पड़ता है। कारण क्या है कि इससे जो है सांस लेने में दिक्कत होती है, कई तरीके की बीमारियों को भी जन्म देती है। जहां एक तरफ सरकार की तरफ से एफर्ट्स जो है लगातार किए जा रहे हैं कि पराली को ना जलाया जाए, किसानों को अवेयर किया जा रहा है, किसानों को लगातार कैंप्स लगाए जाते हैं अवेयरनेस की, ताकि किसान जो है पराली ना जलाएं। हालांकि उनको कुछ मशीनें भी मुहैया कराई जाती हैं, तमाम ऐसी जो चीज़ें हैं जो सरकार की तरफ से दी जा रही हैं। वहीं अगर दूसरी तरफ किसानों का पक्ष देखा जाए तो किसान अक्सर ये कहते नज़र आते हैं कि जो चीज़ें उनके जो दी जाती हैं वो उतनी सफिशेंट नहीं है जितनी होनी चाहिए। और अगर पंजाब और हरियाणा की बात की जाए, सबसे ज़्यादा धान की फसल जो है पंजाब और हरियाणा में होती है। अब ऐसे में जो पराली का सीज़न होता है वो हर साल ये जो समस्या है ज्यों की त्यों बनी रहती है। अब जो आंकड़े सामने निकल के आए हैं और जिस तरीके के हालात इस समय बने हुए हैं चिंताजनक है। और लगातार लोगों से ये अपील भी की जा रही है कि बहुत ज़रूरी हो तभी घरों से निकले, क्योंकि AQI लगातार बढ़ता जा रहा है, जिससे कि है आम जनजीवन पे इसका असर बहुत देखने को मिल रहा है। कैमरामैन अलजिंदर के साथ चंडीगढ़ से TV9 के लिए अमनप्रीत कौर।